और बड़े दर्द के साथ कहना चाहता हूँ, देशवासी भी सुन रहे हैं, पहली गटना, पांच मार्थ 1966, पांच मार्थ 1966, इस दिन कॉंग्रेस ने मिजोरम में आज सहाय नागरिकों पर अपनी वायू सेना के माध्यम से हमला करवाया था, अब गंबीर विवाद हुआ था, कॉंग्रेस वाले जवाब दे क्या, वो किसी दूसरी देश की वायू सेना थी? क्या मिजोरम के लोग मेरे देश के नागरिक नहीं थे? क्या उनकी सुरक्षा ये भारथ सरकार की बाई उस सेना से हमला करवाया गया निर्दोस नागरी को पर हमला करवाया और माझे देख जी आज भी मिजोरम में पांच मार्च को आज भी पुरा मिजोरम शोक मनाता है उस दर्द को मिजोरम भूलनी पा रहा है कभी उन्होंने महब लगाने की कोशिश नहीं किये, घाओ भरने का प्रयास तक नहीं किया है, कभी उनको इसका दुख नहीं हुआ है, और कॉंग्रेस ने इस सज को देश के सामने छिपाया है, दोस्तों, ये सत्या, देश से उन्होंने छिपाया है, क्या अपने ही देश में भायू सेना से हमला करवाना, कौन था उसमाएं, इंद्रा गांधी, अकाल सक्त पर हमला हुआ है तो अग्वी भी हमारी सम्रती में है, उनको मिजुरम में उसके पहले या आदत लग गई थी, और इसलिए, अकाल सक्त पर हमला कर दे तक वो पहुचे थी, मेरे ही देश में थी, और यहां में उपदेद दे रहे हैं, आदनियद्धिक जी, नौर्सिश में, वहां के लोगों के विस्वास की इनोंने हद्ट्या किये हैं, और गाव किसे ने किसी समस्या के रूप में उभर कर क्यारते हैं, उन्हीं के कारना में हैं, आदनियद्धि, मैं दूसरी घटना के बड़न करना चाहता हूं, और वो घटना हैं 1962, 1962 का वो खौपनाक रेडियो प्रसारान, आज भी शूल की तरह, दौर से इसके लोगों को चूप रहा है, पंडित मेरु ने, 1962 में, जब देश के उपर चाइना का हमला चल रहा था, देश के हर कोने में लोग अपनी रक्षा के लिए भारत से अप्रिक्षा करके बैटे थे, उनको कोई मदज मिलेगी, उनकी जान माल की रक्षा होगी, देश बच जाएगा, लोग अपने हादनों से लड़ाई लेंडे के लिए मादान में उतरे हुए थे, ऐसी विकट गड़ी में, दिल्ली के शासन पर बेटे हुए, और उस समय पर, एक मातर जो नेता हुआ करते थे, पंडित नहरून ने रेडियो पर क्या कहा था, उन्हों ने कहा था, माई हाट गोज आउर्ट दू पीपल अपासा, ये हाल करके रखता था उन्हों ने, वो प्रशारा, आज भी, असम के लोगों के लिए, एक नस्तर की तरह चूपता रहता है, और किस प्रकार के उस समय है, नहरू जी ने, उन्हें अपने भाग के पर छोड़ जीने के लिए मजबूर कर दिया था, ये हमसे हिसाब मांग रहे हैं, आदर नियदक जी, यहाँ चले गए लोहिया बादी, ये उन्दुकों में भी सुनाना चाहता था, जो लोग अपने आपको लोहिया जी का बारिश कहते हैं, और जो कल सदन में बड़े उचल उचल करके बोल रहे हैं, हाथ लंबे चौड़े करनी के कोशिच कर रहे हैं, लोहिया जीने नैरू जी पर गंबीर आरोप लगाया था, और लोहिया जीने कहा था, और वारोप था कि जान बुझकर, नहरू जी नौर्थ इसका विकास नहीं कर रहे हैं, जान बुझकर के नहीं कर रहे हैं, और लोहिया जी के शब्दत है, ये कितनी लापरवाई वाली और कितनी खतरनाक बात है, लोहिया जी के शक्त है, ये कितनी लापरवाई लापरवाई वाली और कितनी खतरनाक बात है, तीस हजार स्क्वेर मिल से बड़े छेत्र को एक कोल्ड स्टोरेज में बंद करके, उसे हर तरह के विकास से वन्चित कर दिया गया है, ये लोहिया जीने नहरू पर आरोप लगाया था, कि नौर्द इसके लिए तुम्हारा रवहिया क्या है, ये कहा था, नौर्द इसके लोगों के रुदय को, उनकी भावनाओं को, आपने कभी समझने की कोशिस नहीं किये, मेरे मंत्री परिशद के, चार सो मंत्री, रात्री निवास करके और अखेले स्ट्रेट हेड़कॉर्टर पर नहीं है, बिस्ट्रिक हेड़कॉर्टर, अब मैं स्वाइम पचास बार गया, ये आकड़ा नहीं है सिरफ, ये साधना है, ये नार्दिस जेपुती समर पर है,